हेलो एवरीवन, आज का कॉन्सेप्ट है indifference curve, indifference set. Indifference curve के दौरान हम लोग ये सीखेंगे कि कोई भी कंज्यूमर है, कोई भी पर्सन है, वो अपना बजट कैसे मेंटेन करेगा, वो अपनी फिक्स लेवल ऑफ इनकम को कैसे यूज़ करेगा, यूज़ करने के बाद खर्च किए गए हर एक रुपये से उसको ज़्यादा से ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिले, मीन्स उसकी मनी वेस्ट ना हो। ओके, तो इससे पहले हमने किया था यूटिलिटी एनालिसिस। यूटिलिटी एनालिसिस में आपने बोल, आपने किया था कि यूटिलिटी का मतलब है कार्डिनल नंबर देना, हर एक यूज़ किए गए प्रोडक्ट को कार्डिनल नंबर देना। लेकिन ये बच्चों को थोड़ा टफ लगा था, कार्डिनल नंबर हमारी अप्रोच में नहीं है, मेरे को कैसे पता चलेगा। मान लो मैंने अप, जब मैं प्यास लगी, मैंने एक गिलास वाटर पी लिया, तो मेरे को कैसे पता चलेगा कि उस एक गिलास से मैं मेरे को दस यूटिलिटी मिली है, अठारह यूटिलिटी मिली है। ये टफ था। इसीलिए उस चैप्टर की डेफिशिएंसी कवर करने के लिए हमारे पास चैप्टर इंडिफरेंस कर्व में हम लोग ये सीखेंगे कि कंज्यूमर ने हर एक प्रोडक्ट को अपनी डिमांड के अकॉर्डिंग, अपनी नीड के अकॉर्डिंग प्रेफरेंस देनी है। यहाँ पे हमने ऑर्डिनल नंबर करना है, ordinal utility is called indifference curve. Okay, तो जैसे एक शेड्यूल बनाया है यहाँ पे मैंने, इसमें ये सीखना है कि कंज्यूमर ने अपनी इनकम को कैसे रैशनल वे से यूज़ करना है, खर्च किए गए हर एक यूनिट से, हर एक रुपीस से उसको ज़्यादा से ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिले, उसका बजट ईजीली मेंटेन हो। जैसे मान लो मेरे पास फाइव हंड्रेड रुपीज़ है और उस फाइव हंड्रेड रुपीज़ को खर्च करने के लिए मेरे पास अलग अलग मेथड है, अलग अलग पॉइंट्स है। मान लो पॉइंट ए के अंदर, पॉइंट ए में मैंने क्या दिखाया है, जैसे मैंने मान लो उस फाइव हंड्रेड रुपीज़ को में से वन के जी एप्पल ले लिए और बाकी जो बैलेंस पड़ा उसमें से बचा है उसमें से टेन ऑरेंज ले लिए। ओके, लेकिन अगर मैं एप्पल ज़्यादा लेना चाहती हूँ, एप्पल मैंने ज़्यादा खरीद और ज़्यादा खरीदनी है और मेरे पास बजट वही फाइव हंड्रेड है, उन दोनों के ऊपर मैंने फाइव हंड्रेड ही खर्च करना है, तो ऑब्वियसली मेरे को ऑरेंज का सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, ऑरेंज कम लेने पड़ेंगे। तो बी पॉइंट में मैंने दिखा दिया, अगर एप्पल का एक यूनिट ज़्यादा लेना है तो तीन यूनिट आप ऑरेंज का सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार हो। और अगर और एप्पल चाहिए, जैसे सी पॉइंट में दिखाया है, अगर और एप्पल चाहिए, दो से एक किलो मैंने एप्पल और, और ले लिए, लेकिन अगर मेरा बजट सेम है, इनकम मेरी ज़्यादा चेंज नहीं हुई और इन दोनों का प्राइस लेवल भी सेम है, तो मेरे को और ऑरेंज का सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे मैंने टू ऑरेंज का सेक्रीफाइस कर लिया, पहले सेवन ऑरेंज ले रही थी और सेवन यूनिट ले रही थी, अब फाइव यूनिट आ गई। अगर मैंने एप्पल और भी ज़्यादा लेनी है, मान लो मैं एक वन के जी एप्पल और ज़्यादा ले रही हूँ, तो मेरे को ऑब्वियसली ऑरेंज का और सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। ओके, तो ये आप अपनी अकॉर्डिंग ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है ये वन टू थ्री फोर है, ये वन के जी, one point five के जी, टू पॉइंट फाइव के जी ले सकते हो। और जो सेक्रीफाइस करना है, सेक्रीफाइस भी आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, लेकिन ये डिक्रीज़ होगा। ये डिक्रीज़ स्टूडेंट्स क्यों होगा? क्योंकि हमारी जो इनकम है वो फिक्स है। हमने अगर इसमें ये दिखाया गया है, अगर कंज्यूमर अपनी फिक्स इनकम में से मान लो दो गुड्स यूज़ कर रहा है, तो अगर उसने एक गुड्स की कमोडिटी इंक्रीज़ करनी है तो उसको दूसरे यूज गुड्स की कमोडिटी को डिक्रीज करना पड़ेगा। जो यहाँ पे रेशो भी आप जैसे निकाली हुई है ratio one is to three, one is to two, one is to two, one, one का मतलब क्या है, जैसे ये इनिशियल स्टेज है, सेकंड स्टेज में आपने कितनी गुड्स ज़्यादा ली, पहले एक किलो फिर दो किलो, वन के जी ज़्यादा ले ली तो यहाँ पे वन आ गया। सेक्रीफाइस कितने का किया, पहले टेन था थ्री हो गया, ये सेक्रीफाइस है थ्री का सेक्रीफाइस। ऐसी ये वाली रेशो वन के जी ज़्यादा ले लिया टू का सेक्रीफाइस, वन के जी ज़्यादा ले लिया वन का सेक्रीफाइस। ओके, ये डियर आपका है इंडिफरेंस शेड्यूल। इंडिफरेंस शेड्यूल करने के बाद ये कुछ आपके पास पॉइंट है कि शेड्यूल में क्या लिया है, जैसे point A B C D, ये कंज्यूमर ने अपने अकॉर्डिंग लेनी है, अपनी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग लेनी है और हर एक पॉइंट से कंज्यूमर को सेम लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन मिल रही है। ये कैसे हो सकता है, मान लो हम चार पर्सन हैं, A person A, person X Y Z और पर्सन ओ। मान लो पर्सन एक्स ने ए कॉम्बिनेशन ले लिया, पर्सन वाई ने बी ले लिया, पर्सन जेड ने सी ले लिया, पर्सन ओ ने डी ले लिया। तो मान लो हम चारों ने फाइव फाइव हंड्रेड रुपीज़ ही खर्च किए हैं, तो हमारी इक्वल लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन सभी का सेम होगा, क्योंकि हमने जो गुड्स ली हैं, जो कॉम्बिनेशन लिया है, वो अपनी डिज़ायर के अकॉर्डिंग लिया है। उसके बाद आप चलिए what is indifference set. Indifference set में भी वही बात कही है, it is a set those combination of two goods. यहाँ पे ये सेट है, जैसे ये सेट हो गया, सेट में कम से कम दो गुड्स है, सेट ए में दो गुड्स एप्पल और ऑरेंज, ये अलग अलग सेट हो गया, ये हमारा इंडिफरेंस सेट है। और उसके बाद इंडिफरेंस कर्व, ये है हमारा इंडिफरेंस कर्व। इंडिफरेंस कर्व का मतलब जो हमने शेड्यूल लिया है उसको डायग्रामेटिकली ग्राफिकली रिप्रेजेंट करना, ये है इंडिफरेंस कर्व। तो आप कैसे करोगे, सबसे पहले अपना बेस तैयार कर लो, ओ एक्स एक्सिस और O Y axis. Okay, O X axis में आपने हमेशा वो कमोडिटी दिखानी है जो आपने इंक्रीज की है। शेड्यूल में हमने एप्पल इंक्रीज किया है, कितनी एप्पल ली थी, कितने यूनिट एप्पल के लिए थे, चार, वन टू थ्री फोर। ओके, तो ओ वाई के अंदर हमने दिखाना है जो चीज़ हम सेक्रीफाइस कर रहे हैं, ऑरेंज का दिखाना है। ऑरेंज, ऑरेंज की, ऑरेंज हमने किया लिया था जैसे टेन से लेके मैक्सिमम टेन था, मिनिमम फोर था, तो ऐसे ओ वाई के ऊपर अब ऑरेंज के पॉइंट लिखोगे, ओके, टू से लेके टेन तक ये ले लिया आपने। उसके बाद आपने पॉइंट यहाँ पे पॉइंट लेनी है, जैसे पॉइंट ए में कॉम्बिनेशन ए के पास में आपके पास क्या था, एक एप्पल वन के जी एप्पल और टेन आपके पास ऑरेंज थे, तो यहाँ ए पॉइंट आ गया। और पॉइंट बी के अंदर आपके, आपके पास क्या था, दो किलो एप्पल और सेवन के G seven orange, seven unit of orange. और ऐसे ही आपने पॉइंट सी में दिखाया है कि कितना थ्री एप्पल और फोर के जी ऑरेंज, ऐसे डी का ले लिया। तो स्टूडेंट्स ये देखो, उसके बाद आपका जो आपने ये लाइन पॉइंट मैच करनी है, ये पॉइंट मैच करने से अपनी this is your IC curve, IC curve, IC curve आपकी ये डाउनवर्ड स्लोप है। देखो डाउनवर्ड स्लोप क्या शो कर रही है कि एक चीज़ का सेक्रीफाइस करने पे ही आप दूसरी चीज़ ज़्यादा ले सकते हो।
जो यहाँ पे लिखा है delta Y, delta Y represent करेगा सेक्रीफाइस, यूनिट सेक्रीफाइस, ये नीचे नीचे जा रहा है, तो ten to seven, seven to five, five to four. ये अपनी जो राइट वर्ड है, left to right word show हो रहा है, ये आपका गेन शो हो रहा है one two three four. It's okay. Now what is indifference curve. अब आ-, आपका क्वेश्चन आया what is indifference curve. Indifference curve वही है, it is a diagrammatical presentation of indifference set. Set का मतलब set A, set B, set D, set D. Okay, it is a locus of all such point which show the difference combination of two goods. इसका मतलब है कि सारे जो पॉइंट शो करेंगे सभी से हमें सेम लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन मिलेगी। जैसे हर एक पॉइंट के अंदर कम से कम दो यूनिट हैं, जैसे इस शेड्यूल में हमने लिया एप्पल और ऑरेंज, ये है हमारा इंडिफरेंस कर्व। स्टूडेंट आप चाहो तो इंडिफरेंस कर्व की डेफिनेशन सबसे स्टार्टिंग में लिख सकते हो, बाद में शेड्यूल बना लेना, बाद में इसकी एक्सप्लेनेशन। उसके बाद आपके पास है monotonic preference. What is monotonic preference? Monotonic preference का मतलब है जब कंज्यूमर ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट लेगा, ज़्यादा से ज़्यादा कंजम्पशन करेगा, किसी जो, ची-, किसी चीज़ को यूज़ करेगा, उसका सेटिस्फेक्शन लेवल उ-, उतना ही ज़्यादा होगा। जैसे मान लीजिए मैंने दूसरी एग्जांपल हम लेके चल रहे हैं, मान लो मैंने थ्री एप्पल और मैंने सिक्स ऑरेंज ले लिए, ओके, और बाई चांस मेरी इनकम बढ़ गई, या तो इनकम बढ़ गई या मेरी एप्पल की जो प्राइस है, एप्पल जो मैंने बाज़ार से लिए थे, एप्पल की प्राइस रिड्यूस होगी, तो मैंने फोर एप्पल ले लिए और छः ऑरेंज ले लिए। अब आप यहाँ पे बताओ, मेरे को एक पॉइंट में मैं तीन एप्पल और छः ऑरेंज ले रही हूँ और दूसरी पॉइंट में मैं फोर एप्पल और सिक्स ऑरेंज ले रही हूँ, तो अगर मैं फोर एप्पल और सिक्स ऑरेंज लूँगी, ये मेरी मोनोटोनिक प्रेफरेंस है कि कंज्यूमर हमेशा ज़्यादा से ज़्यादा गुड्स लेके ही खुश रहेगा, इससे उसको ज़्यादा लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन मिलेगी। और दूसरी जो एजम्पशन है, दूसरा जो पॉइंट है इंडिफरेंस कर्व के बारे में, इसकी स्लोप हमेशा डाउनवर्ड होती है। डाउनवर्ड का मतलब है कि अगर फिक्स बजट में कंज्यूमर ने दो यूनिट लेनी है, दो गुड्स लेनी है, तो उसको एक गुड्स का सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, फिर ही उसको गुड्स ज़्यादा मिलेगी दूसरी, या ये कह सकते हो एक गुड्स ज़्यादा लेने के लिए उसको दूसरी गुड्स का सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। ये हमारी मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूट है, इसका मतलब है minus delta Y divide by delta X. Minus क्यों शो किया है? क्योंकि यहाँ पे हमने सेक्रीफाइस शो करना है, सेक्रीफाइस करना पड़ेगा एक चीज़ का दूसरी चीज़ ज़्यादा लेने के लिए। Delta Y divide by delta X, Y show करेगा लॉस को और एक्स शो करेगा गेन को। जैसे यहाँ पे लॉस किसका हो रहा है, लॉस ऑरेंज का हो रहा है। यहाँ पे देखो तीन लो-, तीन ऑरेंज का लॉस हो के हमने एक यूनिट एप्पल का ज़्यादा ले लिया, ये बन जाएगा थ्री डिवाइड बाई वन, ये आ गया हमारा थ्री। ओके, तो now the consumer willing to sacrifice three unit of goods Y for more unit of X. It's okay. तो डियर स्टूडेंट्स, इसी तरह की आगे वाली वीडियोस देखने के लिए subscribe my this channel Commerce Classes By Nishu Madam. It's okay.